हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मा यूट्यूब चैनल ओसियन टेग सो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप वाट्सअप पर दो अपते पुराने बेजे गए मैसेज को डिलीट करें तो अगर आपने भी किसी को गलती से कोई फोटो वीडियो या कोई ऐसा मैसेज सेंड कर दिया है जिसे आप कुछ दिनों बाद डिलीट फॉर एबरिवन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा चले वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स अगर आप वाटसप को ज़्यादा यूज करते होंगे तो आपको पता होगा कि एक बार आपने अगर मैसेज को सेंड कर दिया तो कुछ सेकिंड तक ही डिलीट फॉर एबरिवन का ओप्सन सो रहता है पांस से साथ मिनट बाद अगर आप उसी मैसेज को डिलीट करेंगे तो आप सिर्फ डिलीट फॉर मी कर सकते हैं डिलीट फॉर एबरिवन का ओप्सन सो नहीं होता पर आज हम आपको एक ऐसी ट्रिक बताएंगे जिससे आप दो अपते पुराने मैसेज को भी डिलीट फॉर एबरिवन कर सकते हैं तो इस ट्रिक से आप कुछ भी फोटो, वीडियो, ओडियो, डोकिमेंट कुछ भी आप उसके वाटसप से बड़ी आसानी से डिलीट कर पाएंगे तो चले ट्रिक को स्टार्ड करते हैं तो सबसे पहले आप अपने फॉन के डेटा को बंद कर देएं उसके बाद आप अपने वाटसप को उपन करें और इधर उस चैट को फाइंट कर लें, जिसका मैसेज आप डिलीट करना चाहते हैं Chat find करने के बाद आप उस message को find करें जिससे आप delete for everyone करना चाहते हैं Message find करने के बाद इधर आप इसकी date और time को note करने जैसे की date है 16 July और time है 3.25 PM Date and time को note करने के बाद अब आप अपने phone की setting को open करें और इधर date and time को find कीजिए करने के बाद आप इन दोनों automatic वाले option को इधर से बंद कर दें उसके बाद set date पर click करके उसी same date को इधर से set कर लें जैसे की हमारी date थी 16 July तो हम इस date को 16 पर set कर देते हैं उसके बाद okay कर दें फिर आप set time पर click करें और उसी time से एक कम इधर set कर दें बतला हमारा time था 3.25 PM तो पहले इसे 3 पर लाएं उसके बाद इसे 25 से एक कम यानि की 24 पर set करें और इसे PM पर set करके okay कर दें उसके बाद आप दुबारा अपने whatsapp को open करें उसी message पर long press करें उसके बाद delete पर click करें और देखिए delete for everyone का option आज चुका है तो simply आप इस पर click करके इस message को उसके whatsapp से delete कर सकते हैं तो friends इस तरीके से आप delete for everyone का option ला सकते हैं और अगर date and time को change करने के बाद भी delete for everyone का option नई सो होता है तो एक बार आप अपने whatsapp का force stop कर दें फिर आपको ये वाला option सो होने लगेगा और आप सिर्फ दो अपते ज्यादा से ज्यादा तीन अपते पराने message को ही delete कर सकते हैं उससे ज्यादा पराने message को आप delete करने की कोशिस करेंगे तो कुछ इस प्रकार का option आपको सो होगा और आप उस message को delete नहीं कर सकते तो आप इस trick को दो तीन अपते पराने message पर try कर सकते हैं तो चले फलाल इस वीडियो में इतना ही thanks for visiting my channel हम मिलते हैं आप सबने अगली वीडियो में जब तक किले goodbye stay safe